हलो एबरीबरण आयम सौम सौम दहिया आप वलकम यू ओन दा रूरल फाइट यूटुब चैनल तो दोस्तो आज एक बर फिल से मैं आप सभी का वेलकम करता हूँ अपने यूटुब चैनल दा रूरल फाइट पर हाँ दोस्तो तो मैं आज आपके लिए लिक रहा हूँ बेसिक इंग्लिश इंग्लिश को जीरो लेवल से सीखने वाले इस चैनल पर जुड़े रहें तो जैसे कि आप सभी को पता है कि लोकडाउन चल रहा है बच्चों के लिए टाइम पास करना घर पे या फिर घर पे रुकना बहुत मुश्किल हो रहा है और ऐसे में उनकी स्टड़ी पे भी बहुत अफेक्ट पढ़ रहा है तो इन सब चीजों को देखते हुए मैं इंग्लिश की एक ऐसी सीरीज स्टार्ट कर रहा हूँ जिसके अंदर हम बिल्कुल बेसिक से इंग्लिश सीखेंगे तो आज उसका day one है कि first में हम इंग्लिश को कैसे सुरू करें चलिए इंग्लिश को बिल्कुल बेसिक से सीख लेते हैं तो सबसे पहले हम सीखेंगे subject subject क्या क्या होते हैं जैसे I, I को मैं और he, वह, ये लड़कों के लिए यूज किया जाता है यदि लड़की हो तो वह है उसके लिए हम सी यूज करेंगे आपके लिए हम यू यूज करेंगे या फिर किसी को कहना हो कि तुम, तुम के लिए भी हम यू का ही प्रयोग करते हैं वे, वे को हम इंग्लिश में कह सकते हैं दे वी, वी मिन्स होता है हम, जब हम ज़्यदा है ठीक है, अब यदि कोई बंदा अकेला है तो उसके लिए हम यूज कर सकते हैं आई, मैं, और हम मेरे साथ और भी लोग हैं तो हम उनको कह सकते हैं वी, हम who, who means कोन, how, कैसे, where, कहा, when, कब, why, क्यों, what, what का तो आप सभी को पता ही होगा what means क्या, whom, किसको, whom, किसको, whenever, कभी भी, या जब भी whatever, कुछ भी, however, कैसे भी, wherever, कहीं भी, whenever, कभी भी, या जब भी ठीक है, तो यह थे आज के कुछ वर्ड्स जो आपको सीखने हैं बिलकुल basic से हैं, बिलकुल zero level से हैं आशा करता हूँ कि आपको बहुत पसंद आयोंगे, चलिए अगले लेसन में मिलते हैं, एक बार फिर से